ऑटोमेटिकली बहुत से लोग इकट्ठे हो जाते हैं और वो खेल का स्थान था इंद्रप्रस्थ, वहाँ खेल रहा था। और खेलते खेलते जैसे गंधर्व गौतम भगवान उधर से पधारे, उनकी दृष्टि पड़ गई। उनको कुछ पता नहीं, बच्चा है, उनको ये नहीं पता कौन संत है, कहाँ से आए हैं। और दृष्टि पड़ गई तो खेल को छोड़ दिया। लगन देखो बच्चे की, खेल सबसे अच्छा प्यारा होता है। खेल को छोड़ करके गौतम स्वामी के पास आकर कहते हैं, हे भंते, आप कौन हैं, आप कहाँ जा रहे हैं? तो कैसे उत्तर दिया गौतम, हम श्रमण हैं, हम भिक्षु हैं, हम पांच संयमी तीन गुप्ति के आराधक हैं, हम संयम का पालन करते हैं, हम भिक्षा के लिए जा रहे हैं। इतना और कुछ नहीं कहा कि मैं गौतम हूँ, मेरे शिष्य हैं, मेरा। हम कई बार सीखने को मिलता है कि जब हमसे पूछा जाता है तो पहले हम अपना नाम लेते हैं, मैं शिव मुनि, मैं साधु, मैं जी। भगवान फरमाते हैं कि अपना नाम भी कोई आवश्यक नहीं लेने का, ज़रूरत नहीं है, उतना कहो जितनी सार गर्भित बात है, कितना आवश्यक है। नहीं तो भाषा सुमति का बहुत बड़ा दोष लग जाता है। हम कई बार बढ़ा चढ़ा के बात कह देते हैं, अपने बारे प्रशंसा कर देते हैं, कोई हमारी प्रशंसा करे हम उसको अच्छा मान लेते हैं। तो ये बात बहुत सीखने लायक है। इतना ही कहा, हम भिक्षु हैं, हम साधु हैं, हम पंच महाव्रत पालन करते हैं, आप कहाँ जा रहे हैं? भिक्षा के लिए जा रहे हैं। अच्छा, आप भिक्षा के लिए जाते हो तो मेरे घर चलो। ये संस्कार देखो बच्चे में। अब माँ को कुछ पता नहीं, राजा की रानी है, श्री देवी है, विजय कुमार उसके पिता राजा है, राजा के राजा के घर का बेटा, तो उंगली पकड़ ली, छोटा बच्चा, और कहाँ गंधर्व गौतम, इतने उच्च कोटि के साधक, बच्चे ने उंगली पकड़ ली और छुड़ाई भी नहीं। आप देखो गंधर्व गौतम ने कितनी उसकी विनय भाव को स्वीकार किया। उंगली पकड़ कहते मेरे घर चलो, मैं आपको भिक्षा दिलाता हूँ। अब उंगली पकड़ के राजा बीच में अपने घर ले गया कि भिक्षा मैं दिलाता हूँ। अब उसको ये भी पता नहीं कि भिक्षा क्या तैयार होगा या नहीं होगा, तुम भिक्षा के लिए आए तो भिक्षा मैं दिलाता हूँ। ये बच्चों को हमें संस्कार देने चाहिए घर के अंदर। छोटा बच्चा, तो छोटा बच्चा क्यों ना हो, उसको ज़रूर शिक्षा दो। आप देने से पहले उससे दिलाओ। बच्चा देता है तो बड़ा खुश होता है और बच्चे के संस्कार जीवन भर में रहते हैं। जैसे घनश्याम दास बिरला के पोते का जन्मदिन था तो उनके पास लेके गए कि इसको आशीर्वाद दो। तो घनश्याम दास बिरला ने अपने पोते उसके पूछा कि मेरे पास जो लेके आए हो जन्मदिन के लिए, इसको कुछ देना सिखाया है? दान देना सिखाया कि नहीं? जन्मदिन की तो बाद की बात है। तो उनको देना सिखाओ। छोटे बच्चे को जैसा आप कहते हैं बच्चा वैसा करता है, वो दान देता है। तो आज देखो बिरला का नाम, टाटा का नाम भारत में नहीं, सब जगह है। तो क्यों? उन्होंने दिया, उनको मिला। जितना तुम दोगे उतना अधिक से अधिक मिलता है। तो कई बार परिस्थितिवश तुम्हारे पास जब भी मौका पड़े आप देते रहो, देते रहो। देने से बहुत कुछ मिलता है। हुक्मी चंद जी हमारे पास बहुत बार आते हैं, कहते हैं कोई सेवा बताओ, सेवा सेवा बताओ। मैं इनकी भावना की कदर करता हूँ, नाम की बात नहीं कहता। अपने पास में नोटों की गट्ठी रखते हैं, अच्छा हमारा किसको देना है, इसको दे दो, इसको दे दो। लोगों पर सबके पास पैसे होते हैं, मैं नहीं कहता आप नहीं देते, पर भावना की बात है, आवश्यकता आने पर उस समय देना बहुत आवश्यक है। तो घनश्याम दास बिरला ने अपने पोतों को देना सिखाया। भगवान बुद्ध भिक्षा के लिए जा रहे थे, तो भिक्षा के लिए जा रहे थे तो पात्र आगे कर दिया। भगवान बुद्ध को भिक्षा तो नहीं दी और राख दे दी। भगवान मुस्कुराए, आगे चले गए। तो भगवान से पूछा कि आपने तो कहते कुछ तो दिया है, दिया तो है ना, चाहे कुछ भी दिया, दिया है। तो महापुरुष किसको महत्व देते हैं? क्या दिया है वो महत्वपूर्ण नहीं, दिया है, देना, देना बहुत महत्वपूर्ण है। बहुत लोगों के पास बहुत पैसा होता है और बहुत लोग देते भी हैं, मैं नहीं कहता। जैसे यहाँ हम बैठे हैं, दो साल से बैठे हैं, रमेश भाई है, उनका पूरा परिवार है, निशा जी है, रिक्की भाई है, तुलसी भाई है, ये अपने मेहता परिवार है, बीलाल का परिवार है, अभी अपने अशोक भाई आए हैं। हम तो दो परिवारों से गुजारा कर ले अपना, हमें इतनी आप लोग भर भर के देते हो, परंतु ये आपकी भावना है। लोग चतुर्मास के लिए बहुत दूर दूर से बेनती करते हैं। ये जितनी आपकी भावना, शुद्ध भावना, हम बैठे हैं, हम केवल साधना की दृष्टि से बैठे हैं और हमारा कोई मतलब नहीं। प्रचार प्रसार करना हम जितना कर सकते हैं, पर हम नहीं चाहते प्रचार प्रसार करना। भगवान ने जो वाणी दी है उसको हम जीवन में आचरण कर लें। और जो साधु साधना के निमित्त से बैठा हो, कोई रोगी हो, कोई बीमार हो, उसकी सेवा करना आपका गृहस्थ का उत्तम, इसलिए गृहस्थ को गृहस्थ लिंग सिद्धा कहा गया है। एक बार प्रश्न पूछा था भगवान से रिक्की भाई ने कि प्रभु हमारा कल्याण कैसे होगा? भगवान ने कहा गृहस्थलिंग सिद्धा, गृहस्थ भी सिद्ध होते हैं। क्यों सिद्ध होते हैं? आप सारा दुकान में जाते हैं, फैक्ट्री में जाते हैं, उल्ट पुलट भी करनी पड़ती है, कुछ करना पड़ता है, सब कुछ करते हैं, पर वो गृहस्थ, वो व्यक्ति, वो माता पिता, वो बेटा यदि गृहस्थ की कमाई अपने परिवार के लिए, संघ के लिए, साधु के लिए, दीन दुखियों के लिए खर्च करता है तो महान नजरा करता है। इसलिए भगवान महावीर ने श्रावक को अम्मा पीरों की भूमिका बताई है। श्रावक अम्मा पीरों माता पिता के समान होते हैं, जो हम नहीं कर सकते। जैसे हमें, हम भिक्षा के लिए जाते हैं, फिर यहाँ तो सब उपलब्ध हो जाते हैं, कई बार कुछ भी नहीं मिलता, बिहारों में जाते हैं। उस समय आप बिहार में जाते जाते यदि आप गाड़ी चलाते हैं तो साथ में कुछ रखना चाहिए। जो आप आहार खाते हैं, मान लीजिए आप टिफ़िन लेके जाते हैं, रास्ते में गाड़ी लेके जाते हैं, कोई साधु मुनिराज आ जाता है, उस समय आप उसको आहार देते हैं तो बहुत कर्मों की, क्योंकि वो आहार शुद्ध है, प्रासुक है, किसी के निमित्त से बनाया नहीं, आप अपने लिए ले जा रहे हैं और साधु मिल गए, उस समय तुरंत गाड़ी को रोको और प्रार्थना करो, भंते जो भी आपको अवसर है वो लो। तो हो सकता है कई बार साधु जा रहे होते हैं, भूख लगती है, प्यास लगती है, कुछ भी नहीं होता, उस समय का लाभ आप बिहारों में लेते हो तो बहुत बहुत पुण्य का लाभ लेते हो और नजरा का काम करते हो। इस तरह आप बहुत लाभ, आप भोजन करते हो, भोजन करते समय भी जब आप भोजन करने बैठते हैं, भोजन जो आपकी थाली में आ गया, उस समय भावना रखो ये दान, शील, तप और भावना चार प्रकार के बहुत नजरा कर सकते हो। आपने भोजन थाली में ले लिया, लेने के बाद आप दो मिनट पाँच मिनट भाव रखो कि मैंने भोजन ग्रहण करना है, मेरे द्वार पर कोई अतिथि, कोई साधु, कोई ब्राह्मण आज आए, पहले मैं उसको दूं, फिर मैं भोजन करूं। तो यदि ऐसी भावना रखते हैं, अचानक कई बार हम देखते हैं आप भोजन कर रहे होते हैं, हम आते हैं, वो भोजन जो आपने अपनी थाली में रखा हुआ है उसमें आप चाहे आधी रोटी, चाहे थोड़ी सब्जी या जो भी आपके पास है वो देते हैं और आप दोबारा नहीं बनाते। जैसे मान लीजिए आपने दो तीन रोटी रखी, आपने एक रोटी दे दी, आपको भूख लगी तो आपको लगा कि रोटी तो कम रह गई, फिर दोबारा बना ली। वो लाभ नहीं, जो आपने दे दिया उसी में संतोष किया तो बहुत लाभ आपको मिलता है। बहुत कुछ आप इस दान के द्वारा शुद्ध भाव से दिया गया दान, कहीं नाम ना आए कि देखो मैं आजकल बहुत प्रवृत्ति बढ़ गई, लोग देते हैं मेरा नाम लगे, प्लेट पर नाम लगे, अरे भाई नाम तो लग जाएगा, परंतु जो दिया है उसका महत्व नहीं रहेगा। कुछ भी करो, कर्ता भाव से ना करो। जहाँ नाम आ गया, कर्ता भाव आ गया तो पुण्य मिलेगा कर्ता भाव से, परंतु निर्जरा नहीं होगी। महान निर्जरा शालीभद्र कैसे बना, बत्तीस पेटियां चल के आती, बत्तीस राजकुमार और दीक्षा उसकी शादी होती है, और कैसे वो दीक्षा क्या दिया था उसने, बच्चे को कुछ पता नहीं, भूख लगी और खीर, माँ को कहते खीर खानी है, बेचारी गरीब माँ खीर कहाँ से लाए, किसी के बर्तन मांज के गुजारा करती है। बच्चा जिद करता है, बच्चा जिद पे आ जाता है तो बच्चा जिद पूरी करनी पड़ती है बच्चे की। खीर खानी है तो माँ ने बड़े कहते बच्चा खीर कहाँ से लाऊं, तो आंखों में आंसू लेकर के फिर वो कहीं से चावल लेती है, दूध लेती है और मीठा लेकर के खीर बनाती है। खीर बनाने के बाद, खीर बनने के बाद बेटे को कहती है, लो बेटे खीर खा ले। खीर स्वादिष्ट थी। माँ कहीं बाहर चली गई तो बेटे ने वो पात्र में खीर ली, खीर को रख दिया, गर्म थी, ठंडा रखने के लिए। जैसे खीर रखी, उधर से एक मुनि मांस का मन का पारण निकल आए। कोई वो ऐसे वो Jain बच्चा नहीं था कि Jain मुनि थे उनको दे दिया। जैसे मुनि को देखा ब्रेक हो गया भाव कि मेरे खीर ले लो। तो मुनि तो मुनि थे, पात्र रख दिया। उस बच्चे ने सारी खीर उड़ेल दी, आदि भी दे सकता था। भाव उस समय क्या भाव आते, ऐसे भाव आते हैं, सारी खीर दे दी। और जो बच गया वो बेचारा ऐसे चाटने लगा। मुनि तो लेके चले गए। अब उस बच्चे ने अपनी माँ को भी नहीं बताया कि मैंने खीर दी है। जब वो चाट रहा था, माँ को लगा कि इतना भूखा, सारी लिखा ही खा गया, अभी पेट नहीं भरा उसका। संयोगवश देखिए, होना था, कर्म सिद्धांत की बात है, रात को उसके पेट में दर्द हो गया, भयंकर दर्द हो गया, और रात को ही चला गया और बन के इतना महान रिद्धि वाला वो बना कि ऐसे सेठ के घर जन्म लिया। सेठ का नाम क्या था? नहीं, शालीभद्र था, पर उसके पिता का नाम, उनके घर जन्म लिया। बहुत रिद्धि सिद्धि वाला था और बत्तीस राजकुमारियों से उसकी शादी होती है। दान दिया था, किस भाव से दिया था? कुछ भी नहीं था। जिद करके माँ से कि मुझे खीर खानी है। और बच्चे कई बार होते हैं अपनी टाफी देना भी पसंद नहीं करते, टाफी मांगे नहीं, मुंह में डाल लेते।
कई बार बच्चों को देखो मुंह में डाल देते, देते नहीं, परंतु भाव देखो उसके, मुनि आया सारी खीर दे दी और उच्च भाव से दी। और माँ को कह सकता था, माँ मैं सारी खीर दे दी, तुम मेरे लिए और बनाओ। बोला नहीं, बताया नहीं। उच्च भाव, जी भगवान कहते उच्च भाव, आप साधना कर रहे हो, भगवान कहते हैं उच्च भेद, जीव और अजीव का भेद करते हुए जीव में ठहर जाओ। जितना तुम जीव में ठहरोगे आपके अनंत अनंत कर्मों की नजरा हो जाएगी और आपके उच्च के उच्च भाव बनते रहेंगे। ये भाव की बात कहता हूँ, ये भाव अपने बनाए रखो। और लक्ष्मी आती है चली जाती है, कुछ पता नहीं लगता। जो राजा थे वो रंगपति हो जाते हैं, रंगपति राजा बन जाते हैं। जो जंगल थे वहाँ रानियाँ राजधानियाँ बन जाती हैं, जो राजधानियाँ थे वो जंगल बन जाती हैं। आप चंडीगढ़ जो पूरे भारत में प्रसिद्ध है, पंजाब और हरियाणा की राजधानी है, कैपिटल है, जाकर के देखो, हमने देखा है शुरू में जब हम जाते थे जंगल था, हमने वहाँ पढ़ाई भी की थी, रास्ते होते थे, खुले रास्ते पड़े थे। अब वहीं जा कर के देखो जगह नहीं मिलती, इतनी सुंदर चंडीगढ़ कैपिटल बन गई, एरोड्राम बन गया, सब लोग फ्लाइट चलने लगी। तो वहाँ जंगल था, जंगल की जगह कैसे मंगल हो जाता है। ये भी धरती का एक भाग्य होता है। और कई बार आप देखते हैं शमशान भूमि, वो भी ऐसी भूमि का भाग्य होता है कि वहाँ शमशान ही होना होता है, और ऐसी भूमि का भाग्य होता है कि वहाँ उत्तम से उत्तम नगरी बन जाती है। तो इस बात का विवेचन देना, क्या देना, किसको देना, सुयोग्य सुयोग्य पात्र को देना। दे करके फिर कभी किसी को बताना नहीं कि मैंने दान दिया है, वो उत्तम दान होता है। दान दे करके बता दिया और अपना नाम लगा लिया, उससे लाभ तो मिलता है, पुण्य तो मिलता है, परंतु वो भाव नहीं रहते। तो आइए अतिमुक्त कुमार के बारे में, जो छोटा बच्चा कैसे गया, कैसे उसके माता पिता ने उसने आहार दिया, फिर आहार करने के बाद सीधा गौतम से पूछा, गंधर्व आप कहाँ जा रहे हो अब? तो मैं भगवान के पास, मेरे गुरुदेव उनके पास जा रहा हूँ, वो कहाँ रहते हैं कुछ पता नहीं। आके उसने आहार भी घर में नहीं किया, मैं आपके साथ चलता हूँ। अब गौतम साधुओं का नायक जो आहार लाए अपने हमारे यहाँ वर्णन आता है कि जैसे आप आहार पानी लेके आओ, इच्छा करण का पाठ पढ़ने के बाद अपने गुरु को, बड़े acharya को या कोई स्थविर को, रोगी को, उनको पहले आहार दिखाओ, पहले उनको कहो तुम ग्रहण करो, फिर ग्रहण करना नहीं। ऐसा नहीं कई बार आहार आया, अच्छा अच्छा माल खा गए और बाकी दिखा दी, मिला ही कुछ नहीं, हम क्या करें। ऐसा ऐसा नहीं करना, कभी नहीं करना। तो आहार भगवान ने कहा संविभागो तस्मुखो, संविभाग करना। हम आपके घर में कुछ भी लेके आए, छोटे मुनि हम इकट्ठे बैठते हैं, इकट्ठे बैठने के बाद आहार को देखते हैं, फिर किस मुनि को क्या आवश्यकता है पहले उससे निवेदन। किसी की तपस्या है, जैसे हमारे शौर्य मुनि की ठाई का तप है, परसों पारना करेंगे, तो पहले उनसे पूछना चाहिए आपको क्या कपता है। तपस्वी को, रोगी को, जिसकी जो रुचि हो पहले उसको दिखाओ। और आपके घर में भी जाते हैं, आपके पास बहुत कुछ होता है देने के लायक, जो देने के। अब देखो अतिमुक्त कुमार की माता ने चारों प्रकार का आहार दिया, असनम पानम खाइदम स्वादम। चार प्रकार का आहार क्या होता है? असनम मैंने अन्न, रोटी दाल सब्जी। पानी का मतलब पेय पदार्थ पानी, दूध वगैरह पानी। खाद्य, खाद्य में मिठाई, जो भी आप मिठाई, कितनी प्रकार की मिठाई होती है। स्वादिष्ट, असनम पानम खाइमंग स्वादिष्ट। स्वादिष्ट में क्या आता है, जैसे आप मुखवास है और इलायची, जो भी कुछ आप लास्ट में खाते हैं, स्वाद के लिए खाते हैं, स्वादिम, चार प्रकार का आहार। इसका मतलब है उनकी माता जी रानी थी, वो तो रखती थी। आप भी घर में चार प्रकार का आहार रखो ताकि किसी मुनि को कोई खांसी है, कुछ है, उस समय उसको जो दवाई चाहिए वो ले सको। चारों प्रकार का आहार देती है। तो गणधर गौतम भगवान के चरणों में आते हैं, आके ईर्यापथ का पाठ पढ़ते हैं, भगवान को आहार दिखाते हैं, भगवान को आहार दिखा करके वो आहार करते हैं। तो अब भगवान के पास अतिमुक्त कुमार बैठा है, वंदना की उन्होंने। वंदना करने के पास बैठ गया तो भगवान परिषद आई थी, भगवान ने तो उपदेश दिया, उपदेश एक ही उपदेश दिया। उपदेश सुन करके भगवान के चरणों में आया, परिषदा चली गई। प्रभु क्या मैं आपके पास दीक्षा ले सकता हूँ? देखो छोटा बच्चा, मैं दीक्षा ले सकता हूँ? भगवान ने कहा आसोम देवान पिया। भगवान एक ही बात कहते हैं, जैसे आपकी आत्मा को सुख। भगवान तो जानते हैं, इनकार भी नहीं करते, ऐसा भी नहीं करते जल्दी जल्दी तुम दीक्षा ले, जैसे आपकी आत्मा को सुख। घर में आता है, घर में आते माता पिता को कहता है, हे पिता हे माता, मैं दीक्षा लेना चाहता हूँ। माता पिता तो एक ही बेटा, सुकुमाल बेटा, सुंदर बेटा, और दीक्षा की बात सुन करके तो माता पिता कहने लगे, तू क्या जानता है दीक्षा क्या होती है, ऐसा कोई दीक्षा ली जाती है क्या, तू बच्चा है अभी, पढ़ लिख बड़ा हो फिर बाद में सोचेंगे। नहीं माँ, मैंने भगवान की वाणी सुनी है, मैं दीक्षा लेनी है। और दो प्रश्न जो मुनि जी ने आपके सामने रखे थे, जिसे मैं जानता हूँ उसे नहीं जानता, और जिसे मैं नहीं जानता उसे जानता। कितना फिलोसफिकल क्वेश्चन उसने रखे, छोटा बच्चा, अब माता पिता को ही पता नहीं। जिसे मैं जानता हूँ उसे नहीं जानता, जिसे नहीं जानता उसे जानता हूँ। तो माता पिता ने पूछा, बच्चे ये क्या पहेली हमें समझ में नहीं आती, जिसे मैं जानता हूँ उसे नहीं जानता, जिसे मैं नहीं जानता उसे जानता हूँ। अतिमुक्त कुमार कहते हैं, माँ मैं जानता हूँ कि जो जन्म है वो मृत्यु को प्राप्त करेगा, निश्चित मरेगा, परंतु ये नहीं जानता वो कब, किस समय, कैसे, किस स्थान पर, किस प्रकार से, कितने समय के बाद मरेगा, ये मैं नहीं जानता। मैं जानता हूँ उसे नहीं जान, जानता हूँ कि मृत्यु को प्राप्त होगा, जो जन्म लिया है वो मरेगा। हम अपने को नहीं जानते, हमें नहीं पता मौत आएगी, आएगी पचास वर्ष के बाद आएगी, बीस वर्ष के बाद आएगी, देखेंगे तब क्या करना है। मौत को हमेशा याद रखो। अरिस्टोटल ने कहा था, if there is no death there will be no religion at all. यदि मौत ना होती तो धर्म ही ना होता। ये मौत का डर है जो आपको धर्म करने के लिए प्रेरणा देती है। पता नहीं मौत कब आ जाए। पर हम क्या कहते हैं, हम मौत को पोस्टपोन कर देते हैं। किसी की मौत आती है, अर्थी निकलती है, शमशान लोग जाके आते हैं, हम क्या कहते हैं, it is always others who die, not myself. मैं नहीं मरा, वो मरा। हम क्या कहते हैं, वो मरा, मैं तो नहीं मरा, मैं तो बीस वर्ष जीऊंगा, पच्चीस वर्ष जीऊंगा। ये मौत को याद रखना। ये बुद्ध जो गौतमादि बुद्धा थे, इसी से वैराग्य हुआ था उसको। उसके पिता ने, उसको पिता को कहा गया था कि ये बालक संन्यासी बनेगा, इसके सामने कोई मौत का जिक्र नहीं करना, कोई बुढ़ापे का जिक्र नहीं करना। और उसके महलों में रोज फूलों की शैया बिछाई जाती थी और कुमलाए फूल उठा दिए जाते थे। कोई वृद्ध उसके पास नहीं जाता था, कोई मृत्यु उसके सामने नहीं आता था। और घटना घटती है जो घटना होती है। एक बार यूथ फेस्टिवल था, राजकुमार को सारथी सिंहासन पर, रथ पर लेकर जा रहा था। दूर से देखा किसी व्यक्ति को उठाए हुए लाश पर ले जा रहे हैं। राजकुमार ने पूछा, ये कौन है, इसको कंधे पर कौन उठाया जा रहा है? सारथी ने कहा, ये मर गया है, इसको कंधे पर, मतलब मरता भी है, उसको नहीं पता था किसी की मौत होती है, इतना राजकुमार था। हाँ मरता है। अच्छा, कितने वर्ष के बाद? वो कहता कि तो फिर मैं भी मरूंगा।
कहते तुम भी मरोगे सत्तर वर्ष के बाद, अस्सी वर्ष के बाद। तो राजकुमार ने कहा मैं भी मरूंगा, तो फिर मरना जरूरी है, तो फिर आमोद प्रमोद किसके लिए? रथ को वापस ले जाओ, मुझे नहीं जाना। फिर आते हुए किसी बूढ़े व्यक्ति को देखा, बूढ़ा व्यक्ति हाथी पकड़ के चल रहा है, झुर्रियाँ पड़ गई हैं, कमर टेढ़ी हो गई है। राजकुमार ने कहा सारथी इस व्यक्ति को क्या हो गया, ये चल क्यों नहीं पाता, ये टेढ़ा क्यों चलता है, कमर को झुक गई है। सारथी ने कहा राजकुमार ये व्यक्ति बूढ़ा हो गया है, इसकी कमर टेढ़ी हो गई है, चल नहीं सकता, मुंह में लार आ रही है, चेहरे में झुर्रियाँ पड़ रही हैं। उसने कहा कि मैं भी बूढ़ा हूँगा, अभी नहीं, सत्तर वर्ष के बाद बूढ़े हो गए, नहीं, रथ को वापस ले जाओ। यहाँ से वैराग्य शुरू होता है गौतम आदि बुद्धा का। उसने एक लाश और मरे हुए व्यक्ति को देखा, बूढ़े व्यक्ति को देखा, तब कहा दुख है, दुख का कारण है, कारण का उपाय है, उपाय से मुक्ति है। Suffering, the cause of suffering, the way of suffering, the end of suffering. Buddha की जो धर्म उपदेशना यहाँ से शुरू होती है कि मत पूछो कौन गया कहाँ गया, लोग सब जाना है, मरना है। तो कैसे कैसे प्रेरणा मिलती है और कैसे उसने कहा जिसे मैं जानता हूँ उसे नहीं जानता, और जिसे मैं नहीं जानता उसे मैं जानता हूँ। माता ने कहा, पिता ने कहा, बच्चे ये क्या पहली हमें नहीं पता। उसने कहा मैं जानता हूँ, मैं ये नहीं जानता कि कर्म बंध के किन कारणों से जीव चार गति चौरासी लाख जीवा योनि में भ्रमण कर रहा है। मैं नहीं जानता, पर मुझे ये जानता हूँ कि किए हुए कर्मों के अनुसार उसे चार गति चौरासी लाख जीवा योनियों में भ्रमण करना ही पड़ता है। बहुत सटीक प्रश्न है, उसने उत्तर दिए। मैं नहीं जानता हूँ उसे नहीं जानता, जिसे मैं नहीं जानता उसे जानता हूँ। मैं जानता हूँ जो जन्मा है वो मरेगा, पर नहीं जानता किस व्यक्ति कब कैसे किस स्थान पर मरेगा। मैं नहीं जानता कर्म बंध के किन कारणों से जीव चार गति चौरासी लाख जीव योनि में जाता है, पर यह जानता हूँ कि हर कोई व्यक्ति अपने कर्मों के अनुसार चार गति चौरासी लाख जीव योनि में, ये कर्म सिद्धांत को मैं और आप स्वीकार कर लें तो जो भी कष्ट आता है हमें, आज रोग आया, बीमारी आई, धंधे में प्रॉफिट हुआ, लॉस हुआ, कोई आपको साथ देता है, कोई नहीं देता, परिवार में संघर्ष होता है, हम सब में कर्मों का सिद्धांत, कर्म है, कर्म का अंतराय है। इस बात को लेकर ये सारी आप कथा तो आप सुन चुके हो। माता पिता ने बहुत समझाया, प्यार से समझाया, डांट डपट के समझाया, परंतु वो नहीं माना। आखिर लालच दिया कि एक दिन का राज आप ग्रहण करो। राजकुमार चुप हो गया। जैसे गजसुकुमाल को एक दिन का कृष्ण ने राजा दिया था, वैसे राजकुमार को राज्य दिया गया और वैराग्य पक्का था उसको तो, और कहने लगा अच्छा ठीक है, राज्य देख के फिर क्या आज्ञा क्या है, बस मेरे लिए दीक्षा की सामग्री तैयार करो, आगा पात्रा लाओ। उसी के अनुसार जब माता पिता ने पूरी देखा कि वैराग्य पक्का है, छोटे बच्चे को माता पिता ने आज्ञा दे दी, इनकार नहीं किया, भगवान के श्री चरणों में गए और भगवान ने उसको दीक्षा दे दी, छोटे बच्चे को दीक्षा दे दी, छोटा बच्चा था। अब वो घटना भी आपने सुनी हुई कि बरसात आ गई, रास्ते में मुनि बाहर जाते हैं शौच आदि के लिए, अपने साथ पात्र ले जाते हैं पानी वगैरह लेकर के। तो रास्ते में जो सभी बहुत से मुनि थे, साथ बच्चा भी जा रहा था, उसने देखा बहुत पानी बरसा हुआ था, नाल लगी हुई है। तो बच्चे को देखा और खेल याद आ गया, मेरी नाव तेरे, मेरी नाव तेरे, मुनि जी ने अभी भजन गाया, एक पाल बनाई और वहाँ पात्री तरा दी और बड़ा खुश हुआ, मेरी नाव तेरे, मेरी नाव तेरे। बाकी जो मुनिराज बड़े थे उन्होंने देखा और नाराज हो गए कि ये कैसा बच्चा है, अब भगवान को ही निंदा, खींचना, गलाने का भाव कि कैसे भगवान हैं, छोटे बच्चे को दीक्षा दे देते हैं, पता कुछ नहीं है, कितना दोष लगा दिया, कच्चे पानी का दोष लगा दिया, पात्री उसमें डला दी, सारी बातें वो मन में कहते और बच्चे को बिना बताए उस बालक को भगवान के पास चले जाते। भगवान तो भगवान, भगवान ने कहा, ए मुनियों, तुम छोटे मुनि की तो चरम शरीरी है, इसी जन्म में मोक्ष जाएगा। उसकी बच्चे की तुमने हृदय की ऋजुता, सरलता, शुद्धता, पवित्रता, कोमलता को नहीं देखा, तुमने ऊपर के वातावरण को देखा। मुनियों, उसकी निंदा, खींचना, अवहेलना ने तुमने की है, उसकी आलोचना करो, उसको लेके आओ। भगवान कहते इसको लेके आओ अपने साथ। वो छोड़ के चले गए थे। जब वो भगवान उनके पास आए, मुनियों ने जब भगवान ने कहा तो क्षमा मांगी, हाँ प्रभु हमारे मन में ये भाव आए थे कि कैसे दीक्षा दी जाती है। देखो बड़े बड़े मुनि छोटे मुनि को कैसे कहते थे। भगवान ने कहा उसकी निंदा मत करो, उसके हृदय को देखो। तो हमें भी शिक्षा मिलती है, कोई छोटा बाल मुनि दीक्षा ले लेता है या कोई गलती भी हो जाती है, हमारे से भी गलती हो जाती है, आप बड़े प्यार से अलग से हमें कहिए। और किसी को कई बार आज, आजकल व्हाट्सएप का ज़माना है, कोई जरा सी बात होती है पूरे भारत में क्या विश्व देशों में चली जाती है, आपको क्या मिलता है? कर्मों का बंधन होता है। हो सकता है गलती हो जाए, बड़ी से बड़ी गलती भी हो जाए, आपके घर में भी जैसे आपका बेटा है, आपकी बेटी है, कोई बड़ी से बड़ी गलती हो जाए कि आप बाहर बताते हैं किसी को? घर में ही सुलझाने की कोशिश करती हैं। ऐसी कोई बड़ी से बड़ी गलती हो जाए तो उस मुनि को, उस sadhvi को घर में एकांत बैठकर एक बार दो बार समझाओ, नहीं फिर समाज के सामने ले जा कर के उसको कह दो अच्छा भाई तुम अपने संसार का मार्ग दिखा दो। ये होता है धर्म का मार्ग। तो जब भगवान ने कहा ये चरम शरीरी है, ये दीक्षा लेगा, ये मोक्षगामी आत्मा है। तुम क्या करते हो, क्यों निंदा करते हो, किसना करते हो, घृणा करते हो इसकी? तो मुनि वापस आए, उसको लेके आए भगवान के चरणों में, भगवान के पास आया। फिर उसको विचार आया, बच्चा था, बच्चे ने कहा वो मेरे से बड़ी गलती हो गई, मैंने क्या कर दिया, मुझे क्या ज़रूरत थी करने की। अब ऐसा सुन करके उसने फिर आलोचना की। बच्चे बड़ी जल्दी समझ जाते हैं, बच्चे बड़े कोमल होते हैं, उसको प्यार से समझाओ ना, सारी बात समझ जाते हैं। तो उन्होंने आलोचना की, ऐसी आलोचना की कि बहुत कर्मों की आलोचना कर ली। कल का दिन महापर्व समसरी का दिन है, आप अपने कारोबार बंद रखिए और शास्त्र स्वाध्याय, ध्यान, आलोचना, प्रतिक्रमण और तप जितना आप कर सकते हो, पौषध कर सकते हो पौषध कीजिए, कर्मों को हल्का कीजिए। आलोचना करना काल का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। ये सात दिन के बाद आठवां सिरमौर का दिन होता है, तो कीजिए। जितनी गहरी आलोचना आप कर सकोगे उतने कर्म हल्के हो जाएंगे। आप सबसे अनुरोध है हमारा। तो ये अतिमुक्त कुमार का जो जीवन है बहुत ही सुंदर जीवन है, बहुत शिक्षा मिलती है इससे। आगे का विवेचन तो ज्ञान का था, जीवन की कला, ज्ञान और विज्ञान, इसकी चर्चा फिर करेंगे क्योंकि समय हो गया है। पचकान।